तो लोग कहते हैं कि यह कंपनी बेकार है सब बहुत सारी कंपनिया हैं मार्किट में और यह लोगों का पैसा लेके भाग जाती है यह सवाल सबसे जादा आता है देखिए मैं आपको ने एक फर्मूला देता हूं कभी भी सामने से सवाल आए तो फिल फेल्ट फाउंड सबसे पहले आपको उसकी हा में हा मिलानी है क्योंकि यदि आप हा में हा नहीं मिलाओगा आप कितने भी अच्छे तर्क दे लेना पर वो सामने आला आदमी भरके बैठे कि मैं तो इसकी बात सुनूंगा नि तो जैसी रचना जी निये सवाल किया तो मैं रचना जी को ये कहता हू क्योंकि जब मैंने इस business की शुरुआत की थी ना इसे बहुत सारे सवाल मेरे मन में भी थे क्यार company आती है पैसा लेके भाग जाती है पर जब मैंने modicare का profile देखा ना आप 6P के बारे में पता से कि कि जब मैंने मोदी केर का प्रोफाइल देखा, तो मुझे पता लगा कि यह तो 26 साल पुरानी कमपनी है, और मैंने एक स्टेडी में यह देखा था कि कोई भी कमपनी जो बनती है, 90% कमपनी अब पात सालों में बंद हो जाती है, पर मोदी केर तो 26 सालों से चल लिए, तो इसका प्रोफाइल तो बड़ा अच्छा है, दूसरा मैंने देखा, पूरे भारत में केवल दो ही बिजनसमेन ऐसे हैं, जिनके नाम पे शहर बसा हुआ है, एक टाटा नगर, एक मोदी नगर, तो इतना बड़ा व्यापारी घराना है, जिनकी बड़ी-बड़ी कंपनिया कई सालों से चल रही है, तो अगर वो उस कंपनी के साथ मैं जुड़ता हूँ, तो मेरा भविश्य सुरक्षित होगा, हाँ, मैं मानता हूँ, बहुत सारी कंपनिया भाग जाती है, जिनका प्रोफाइल अच्छा नहीं होता, पर जिस वेक्ति को देश सेवा और समाज सेवा की होज़से, पदम भूशन पुरसकार से सम्मानित किया गया है, और जो 66,000 करोड का ग्रूप है, उसके साथ अगर मैं जुड़ूँगा, तो मुझे यकीन है कि एक ग्रूप यहां से भागने वाला नहीं है, साथ में आप दो चीज़े बोल सकते हो, कि देखें कोई भी कमपनी दो सूर्तों में भागती है, पहला या तो घाटे में चली जाए, तो भाग गई, दूसरा या उसने उकाद से ज्यादा पैसा कमा लिया, भी 50,000 रुपे कमाता था, किसी कमपनी में 5-10 करोड रुपे कमा या बंद किया भाग गया, पर जो 66,000 करोड का ग्रुप है, वो कहीं पे भी भागने वाला नहीं है, क्योंकि चांदी की चम्मच लेके पैदा हुए हैं, और बहुत सारे इंडस्ट्री इनके नाम पे चल रहे हैं, जैसे इंडो फिल हो गया, जैसे पान विलास, पान मसाला ह गया, कलर बार कॉस्मेटिक हो गया, तो आप बिल्कुल सही जगा पे हैं, आप जिस कंपनी के साथ जुड़ें, मैं चाहूँगा एक बर आप भी गूगल करके उस कंपनी को जरूर देखिएगा, तो आपके सवाल का जवाब आपको वहां से मिल जाएगा.